नमस्कार, मैं विष्णु शर्मा आप सभी का आपके ही अपने चैनल VISHNU A.T.P में हार्दिक स्वागत करता हूं। और आज मैं लेकर आया हूं बहुत ही यूनिक वीडियो, यानी कि आप सभी को पता है कि आप सभी स्टोरीज ट्रांसलेशन बहुत ज़्यादा देखते हैं, पसंद भी करते हैं। और आप लोगों ने कहा था कि सर हमें vocabulary चाहिए पास्ट टेंस की, यानी कि जो भी वर्ब है उनके पास्ट टेंस की। तो भाई इससे पहले मैंने तीनों फॉर्म की वीडियो बनाई थी, लेकिन इतने डिटेल में वहाँ पे नहीं बनाया हुआ था कि उसका मैं उच्चारण भी लिखूं, जो pronunciation कहते हैं उसका मीनिंग भी लिखूं। और यहाँ पे केवल मैंने वर्ब का 2nd form, यानी कि जिसे हम सिंपल पास्ट भी कहते हैं, ये वाला फॉर्म 2nd form में लेकर यहाँ पे आया हूँ, ताकि आपको कोई भी कंफ्यूजन ना रहे। <clears throat> क्योंकि क्या होता है, फर्स्ट फॉर्म भी बताऊंगा, सेकंड भी, थर्ड भी, तो बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन भी होता है। तो इसलिए मैं स्पेशली आज का वीडियो केवल 2nd form को लेकर आया हूं, ताकि आप 2nd form को देखते ही समझ जाओ कि इसका मीनिंग क्या होगा। नहीं तो आप फर्स्ट देखोगे, फिर उसका थर्ड देखोगे, सेकंड का मीनिंग क्या होगा, ये सब सोचने की जरूरत नहीं है। तो आज मैं केवल 50 वर्ड्स लेकर आया हूं, लेकिन पूरे डिटेल में आपको <clears throat> उसका उच्चारण और उसके मीनिंग भी आपको बताने वाला हूं, क्योंकि बहुत ज़्यादा आप यदि 1000 2000 पढ़ते हो तो कुछ याद नहीं होने वाला। 50 में से कम से कम 10-20 तो आज ही आपको याद हो जाएंगे। चलिए लेट नहीं करते, स्टार्ट करते हैं आज की <clears throat> क्लास, जिसमें आप मैं बताने वाला हूं आपको verb 2nd form, जिसे सिंपल पास्ट भी कहते हैं, pronunciation एंड मीनिंग के साथ। पहला देखते हैं वर्ब जो 2nd form है। और यहाँ पे आपको और बता दूं कि जो मीनिंग है वो <clears throat> जो जेंडर है, जैसे पुल्लिंग स्त्रीलिंग दोनों हो सकता है। जैसे उगा लिखा है तो इसका उगी भी होगा, उठा तो उठी भी बोल सकते हैं, लेकिन ज्यादातर मैंने जेंडर पुल्लिंग में लेके चला है। आप इसे लड़की हो तो उस हिसाब से बोल देंगे आप, ठीक है। जैसे हराया तो हराई बोल सकते हैं। पहला वर्ड अरोज। अरोज देखिए लिखा हुआ है, पूरा हाथ से मैंने लिखा हुआ है, कोई टाइपिंग वाइपिंग नहीं, ताकि आपको सही उच्चारण समझ आ सके। अरोज, उगा या फिर उठा। अवेक, यहां पे अवेक नहीं अवोक लिखा हुआ 2nd form, awake फर्स्ट फॉर्म होता है। अवोक, अवोक को हम बोलते हैं जागा। <clears throat> जागा मतलब नींद से जागना है ना, तो उसका 2nd form क्या है, अवोक, जागा। बोर, बोर, ये बोर क्या होता है, सहा, किसी कष्ट को सहना, कोई परेशानी को सहना, वहन करना, उसे हम बोर कहते हैं। वो बोर होने वाला बोर नहीं है, ठीक है, सहा। बीटन, देखिए इसका pronunciation में लिखा है। मान लीजिए किसी को हिंदी समझ नहीं आता है तो आप सुन के अपने जो भी, अ, आप लैंग्वेज वाले हैं, जो भी आप लिखते हैं उसे लिख लेंगे। बीटन, बीटन यानी हराया। आगे देखते हैं इसके बिकेम, मैंने लिख दिया है, देखिए बिकेम, क्योंकि कई बार क्या होता है सुन लेते हैं, बाद में आप यदि, अ, स्क्रीनशॉट दूंगा तो आपको फिर बार बार पता नहीं चलेगा इसका pronunciation क्या है, इसलिए मैंने लिखा हुआ दिया, स्क्रीनशॉट भी दूंगा बाद में। बिकेम यानी बना या फिर हुआ, ठीक है। बिगेन, बिगेन शुरू किया या फिर हुआ, तो आप सभी को पता है बिगेन किसका 2nd form है, शुरू किया, क्योंकि भाई बिगिन यानी शुरू करना और शुरू किया तो करना, हराना, दौड़ना, भागना, उसका मैं 2nd form लेकर आया हूं सबका। तो आप ध्यान देंगे किया, दिया, या, या ऐसे याद आएगा, ठीक है।
बेंट, बेंट यानी झुका, जैसे कि फर्स्ट फॉर्म बेंड होता है, बेंड यानी झुकना, उसी का बेंट झुका। बिट, बिट यानी काटा। ब्लेड, ब्लेड, ब्लेड यानी खून बहा, जैसे ब्लीड होता है ना, खून बहना, उसी का ब्लेड बहा, खून बहा। ब्लू, फूंक मारा, पास्ट टेंस ही बता रहा हूं मैं। ब्रोक, ब्रोक, ब्रोक यानी टूटा। अब बताइए किसका सेकेंड फॉर्म होगा ब्रोक। ब्रॉट, ब्रॉट यानी लाया या फिर लाई। यहाँ पे जी का उच्चारण आपको नहीं करना, ब्रॉगट नहीं पढ़ना है, जी आपको उच्चारण नहीं होगा लेकिन लिखेंगे जरूर, साइलेंट होता है, ठीक है। ब्रॉट यानी लाया या फिर लाई। बिल्ट, बिल्ट बनाया या फिर निर्माण किया। बर्न्ट, अब इसको बर्न्ट भी लिखते हैं और बर्न भी लिखते हैं, ठीक है, दोनों टाइप से होता है, एक बर्न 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 तीनों फॉर्म बर्न्ट होता है और एक बर्न बर्न वाला भी होता है, तो दोनों आप लिख सकते हैं। तो बर्न या फिर बर्न्ड, ठीक है, दोनों का मतलब होता है जलाया। बर्न यानी जलाना, उसी का पास्ट टेंस है दोनों, चाहे आप ये लिखो चाहे ये लिखो, दोनों आपका सही हो जाएगा। दोनों इसका सेकंड फॉर्म है, थर्ड फॉर्म भी ऐसे और ऐसे ही होता है। क्लियर हो गया, आगे बढ़ते हैं। आप देखेंगे आपको कितना सारा पता भी है कितना नहीं है, कमेंट करेंगे लास्ट में। बॉट, यहां पर भी देखेंगे जी साइलेंट है, बॉट इसलिए मैंने लिखा हुआ हूं क्योंकि यदि नहीं लिखूंगा तो बहुत से लोग सुनते समय तो याद हो जाता है, बार बार वीडियो देखना पड़ेगा, ऐसे वो देख के समझ जाएंगे। लेकिन एक बार सुनना जरूरी है कि मैं उच्चारण कैसे कर रहा हूँ, क्योंकि बहुत से लोगों को ये सबका पता नहीं है, हिंदी नहीं समझ पाते, तो सुन लीजिए एक बार, नहीं तो बहुत से लोग बोलेंगे स्क्रीनशॉट तो दोगे सर, देंगे आप, हम पढ़ लेंगे। नहीं भाई, सुनना जरूरी है ताकि कोई भी कंफ्यूजन ना रहे। बॉट यानी खरीदा, बताइए किसका पास्ट टेंस है ये? जी हाँ, बाय यानी खरीदना, उसका पास्ट टेंस बॉट यानी खरीदा। कॉट, कॉट जी साइलेंट है, कॉट, कॉट यानी पकड़ा, ये भी आप जान सकते हैं कि पकड़ना किसको बोलते हैं, ठीक है। चोज, चोज, चोज यानी चुना, चुना। केम, केम यानी आया या फिर आई भी बोल सकते हैं। ये मैंने बताया ना, मैं पुल्लिंग में लिखा हूँ, जेंडर जो मेल जेंडर में लिखा हूँ, आप उसे चाहे तो आप फीमेल में भी अपने बोल सकते हैं। ये लड़की है तो आप बिल्कुल कंफ्यूज ना हो, सर मैं कैसे बोलूं, आपको भी इंग्लिश में यही बिल्कुल ऐसे ही बोलना है, लेकिन आप आया को आई बोलेंगे, है ना। क्रेप्ट, क्रेप्ट यानी रेंगा, जैसे रेंगते हैं ना सांप वाप, उसे रेंगना बोलते हैं, लेकिन क्रेप्ट पास्ट टेंस है, क्रीप का पास्ट टेंस है। कट, कट को हम फर्स्ट फॉर्म सेकंड थर्ड तीनों कट कट ही लिखते हैं। कट यानी काटा, ठीक है, वैसे काटना भी बोलेंगे काटा भी बोलेंगे, लेकिन क्योंकि second form past simple past पढ़ाना इसलिए काटा बोलेंगे हम। डग, डग यानी खोदा, बताइए किसका पास्ट टेंस है ये, थोड़ा इसलिए प्रैक्टिस भी हो जाएगा, लिखा हुआ तो सीधा पढ़ लोगे। डग किसका पास्ट टेंस होता है? जी हाँ, डिग का सेकंड, डिग यानी खोदना, उसी का डग यानी खोदा। डिड, डिड यानी किया, <clears throat> एक तो हेल्पिंग वर्ब में भी डिड का यूज करते हैं और डिड यानी किया भी होता है, पास्ट में डिड, और डू का पास्ट टेंस है, डू यानी करना, उसका पास्ट टेंस did.
ड्रिव, देखिए ड्रिव, ड्रिव यानी खींचा। अब ये पुल पुश, पुल वो खींचा वाला खींचा नहीं है, चित्र खींचना यानी ड्रिव यानी ड्राइंग करना, ड्रॉ का पास है ड्रिव है, इसे ड्रॉ करना, कुछ भी लकीर खींचना, चित्र खींचना, ये चित्र, इसलिए ब्रैकेट में मैंने चित्र लिखा हुआ है ताकि अब कंफ्यूजन ना हो। तो आप बोलेंगे सर पुल यानी खींचना होता है, पुश यानी धकेलना, नहीं वो नहीं है, ठीक है। ड्रिव ड्रॉ का पास है। ड्रेम्ट, मैंने लिख दिया, देखिए ड्रेम्ट, ड्रेम्ट यानी सपना देखा। अब आपको पता है इसका फर्स्ट फॉर्म क्या होना चाहिए ड्रेम्ट का, बताइए कमेंट करके। ड्रैंक, ड्रैंक, ड्रैंक यानी पिया, कौन सा पिया, पीने वाला पिया, ठीक है, कोई भी चीज हो सकता है, दूध हो, ड्रिंक हो, कोई भी चीज हो, पिया, वाटर, वाटर हो, ठीक है। ड्रोव, देखिए लिखा हुआ ड्रोव, व ड्रोव, ड्रोव यानी गाड़ी चलाई, तो क्या करना है ना, गाड़ी चलाना होता है, जी हाँ ड्राइव, तो उसका ड्रोव। एट, एट यानी खाया, इसका फर्स्ट और थर्ड फॉर्म आप सभी को पता होगा, ईट, एट और ईटन, तो एट यानी खाया। फेल, फेल यानी गिरा, ये फेल होने असफल अनुत्तीर्ण वाला फेल नहीं है, ठीक है, एफ ए I L होता है, ये फेल यानी होता है गिरा, इसका फर्स्ट फॉर्म क्या होगा, फॉल। फेड, फेड यानी खिलाया, किसी को भोजन कराना, खिलाना, उसे हम फेड कहते हैं। फेल्ट, देखिए लिखा हुआ है फेल्ट, फेल्ट यानी महसूस किया, फील का पास्ट टेंस है फेल्ट। बहुत छोटी क्लास होने वाली है, लेकिन आपको पता है अच्छे से समझ आ रहा होगा और आपको याद भी जल्दी हो जाएगा, इसलिए मैं छोटी छोटी क्लास लाऊंगा। इसका हज़ार, दो हज़ार, तीन हज़ार तो लिख नहीं पाऊंगा उतना मैं, क्योंकि मुझे पूरा सब चीज़ लिखना है, और अगर पढ़ा भी दूंगा हज़ार डेढ़ हज़ार तो आपको कोई काम का नहीं है। उससे अच्छा भाई कम पढ़ो लेकिन अच्छा पढ़ो। फॉट, यहाँ पर भी जी साइलेंट है, फॉट, फॉट यानी लड़ा। और कई लोग क्या है वीडियो बनाते हैं, उनकी, उनकी मैं बुराई नहीं कर रहा हूँ, लेकिन बहुत से लोग मैं देखो तीन हज़ार वर्ड, चार हज़ार वर्ड और सीधा पढ़ते पढ़ते आते हैं, हो गया। तो वो तो हम भी कर सकते हैं नेट से निकाल के। फाउंड, लेकिन उच्चारण कौन बताएगा, फाउंड, फाउंड यानी खोजा। अब बताइए किसका खोजा, खोजना, तो किसका वो फर्स्ट फॉर्म है, बताइए फाउंड का क्या होता है। फ्लू, फ्लू यानी उड़ा, ये भी आप जानते हैं, उड़ना फर्स्ट फॉर्म है, तो उड़ना को क्या बोलते हैं, चिड़िया उड़ना, कोई भी चीज उड़ना, हवाई या उड़ना, तो उड़ना को क्या बोलते हैं, उसी का past tense second form flew होता है, उड़ा। फॉरगॉट, अब इसे मैं लिखने के लिए फॉरगॉट लिखा हूं क्योंकि आर लिखा हुआ है, लेकिन थोड़ा सा जब हम प्रोनाउंसिएशन करते हैं थोड़ा आर साइलेंट, थोड़ा सा फॉरगॉट, इस प्रकार से फॉरगॉट, आर थोड़ा साइलेंट होता है, धीरे से बोलते हैं डॉक्टर ऐसे बोलते हैं, र साइलेंट होता है, उसी प्रकार से फॉरगॉट ऐसे बोलते हैं। लेकिन आप क्योंकि सीख रहे हैं तो फॉरगॉट ऐसे बोल सकते हैं। फॉरगॉट यानी भूल गया, फॉरगेट का पास्ट है फॉरगॉट। फॉरगेव, फॉरगेव ये भी आप समझ सकते हैं, माफ किया, क्या करना है यानी माफ करना होता है, जी हाँ, फॉरगिव यानी माफ करना, उसी का पास्ट है, सेकेंड फॉर्म है फॉरगिव, माफ किया, इसे क्षमा किया हिंदी में। फ्रोज, ज ऐसे गजल, ऐसे बिंदु लगाया हमने, नुक्ता बोलते शायद उर्दू में, आप लोग ज्यादा जानते होंगे। फ्रोज यानी जम गया, बताइए क्या चीज जमना हिंदी में क्या होता है, उसी का पास है जम गया, तो जमना किसको बोलते हैं, आपके घर में यूज करते हैं वो चीज। गॉट, गॉट, गॉट यानी प्राप्त किया, मिला कोई चीज है ना, उसे प्राप्त किया बोलो, got, I got. Gave, gave, gave यानी दिया, देना क्या होता है प्रेजेंट टेंस में? देना फर्स्ट फॉर्म, उसे हिंदी में क्या बोलेंगे बताइए? देना बैंक है सर मत बोलिएगा, गिव यानी देना होता है, ठीक है। अब देखिए वेंट, वेंट, वेंट यानी गया, क्या यानी जाना होता है, कमेंट कीजिए। इसका थर्ड फॉर्म आपको बता देता हूं, गॉन। ग्रीव, देखिए ग्रीव या फिर ग्रीव, कई लोग ग्रीव ऐसे पढ़ते, कई लोग ग्रीव पढ़ते हैं, आप जो सही लगे ग्रीव भी पढ़ सकते हैं। ग्रीव, ग्रीव यानी होता है, ग्रीव यानी होता है बड़ा, ठीक है। अब ये कौन सा वाला बड़ा है? बड़ा होने वाला बड़ा है, ठीक है, वो खाने वाला बड़ा नहीं है, बड़ा होने वाला बड़ा है। तो ये किसका, इसका फर्स्ट फॉर्म बताया था तो कंफ्यूजन है आपको। ग्रो, ग्रो यानी बढ़ना, बड़ा होना, उसी का ग्रीव, बड़ा, बड़ा हुआ, इस प्रकार से। हंग, हंग यानी होता है लटकाया। अब लटकाने को क्या बोलते हैं आप बताइए। अब उसके बाद देखते हैं हैंग्ड, हैंग्ड, हैंग्ड यानी फांसी पर लटकाया, ठीक है, फांसी पर लटकाया, इसका मतलब भी लटकाया होता है, लेकिन मैंने जानबूझ के हैंग्ड में और हंग में दोनों अंतर समझाने के लिए यहाँ पे मैंने हैंग्ड का भी लिया हुआ, फांसी पर लटकाने को हैंग्ड ऐसे बोलते हैं। अब उसके बाद देखते हैं हर्ड, ये स्टोरी में आपने बहुत बार सुनी होगी हर्ड, जिसे बताते भी हियर नहीं पढ़ना भाई, हर्ड पढ़ना है, इसे मैं लिखा भी हूं आज। हर्ड यानी सुना, अब सुनने को क्या बोलते हैं आप लिख दीजिए, बता दीजिए कमेंट। हिड, हिड यानी होता है छिपा, हिड, हाइड का पास्ट है हिड, और हाइड में केवल ई यहाँ पे लास्ट में आप सभी को पता है ई लग जाता है। स्टार्टिंग में आप सर कैपिटल क्यों नहीं लिखे, इसलिए मैंने नहीं लिखा क्योंकि ज़्यादातर हमें ये जो वर्ब होता है ना, हमें सेंटर में स्टार्टिंग में देखने को वर्ब ज़्यादा नहीं मिलता हमें, वर्ब है हमेशा बीच में, तो ज़्यादातर जो स्टार्टिंग उसका स्मॉल से होता है, इसलिए मैंने आपके माइंड में थोड़ा बैठाने के लिए भी स्टार्टिंग स्मॉल से किया है, नहीं तो रूल यही है स्टार्टिंग कोई भी वर्ड का जब हम फर्स्ट बार करते हैं तो स्टार्टिंग कैपिटल होना चाहिए, लेकिन ताकि आपको सही दिखे, ठीक है। हेल्ड, हेल्ड यानी पकड़ा, क्या यानी पकड़ना होता है, होल्ड यानी पकड़ना होता है, उसी का हेल्ड, ठीक है। अब चार बस बचा हुआ है। हर्ट, तो हर्ट का first second third form hurt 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 ही होता है। हर्ट यानी चोट पहुंचाना, लेकिन क्योंकि पास्ट बता रहा हूं मैं सेकंड फॉर्म, इसलिए चोट पहुंचाया, और फर्स्ट फॉर्म हर्ट यानी चोट पहुंचा, इस प्रकार से, या चोट पहुंचाना ऐसे होगा, ठीक है। क्लियर हो रहा है? बस लास्ट चार बचा हुआ है। <clears throat> ये तबीयत भी ठीक नहीं, इसलिए बहुत ज़्यादा लंबा लिख भी नहीं पा रहा हूँ, बता भी नहीं पा रहा हूँ, थोड़े ज़्यादा ही ख़राब हो गई है, लेकिन अभी फिर भी पहले से ठीक हूँ। केप्ट, केप्ट यानी होता है रखा, क्या यानी रखना होता है आप बताइए। निट, यहाँ पे के साइलेंट होता है, ठीक है, यहाँ पे के साइलेंट नहीं होगा, यहाँ पे के एन, के एन यदि एक साथ है तो ज़्यादातर नी, नॉक, ठीक है, नो आप देखेंगे वहां पे आपको नाइफ, तो वहां पे आपको के एन यदि एक साथ है तो के साइलेंट होता है, इसे हम निट बस पढ़ेंगे, निट। आप बोलेंगे सर के को लिखे नहीं, तो पहले बता रहा हूँ लिखते जरूर, लेकिन इसे के को पढ़ना है। निट, निट यानी बुना, ठीक है, निट यानी बुना, क्या बुना, कोई भी चीज बुनते हैं ना, बुनाई करते हैं स्वेटर वगैरह, उससे निट बोलते हैं। उसी प्रकार से न्यू, ये नया वाला न्यू नहीं है, न्यू यानी नया होता है, लेकिन के जुड़ गया है, इसको बोलना जरूर नहीं है, लिखना में न्यू ही है।
लेकिन लिखते समय में के लिखना जरूरी है। ये वाला खाली न्यू लिख देंगे तो इसका मतलब होता है नया, लेकिन ये वाला न्यू यानी जाना, जाना, ये क्या जाना, जाने, गो यानी जाना वाला जाना नहीं है, कोई भी चीज को जानना, ठीक है, कोई भी चीज को जानना, उसका पास्ट टेंस है जाना, उसने जाना, ही न्यू ऐसे। और जानना को हम क्या बोलते हैं, नो, नो यानी जानना, ठीक है। थोड़ा इसको ज़्यादा डिटेल में इसलिए बता रहा हूँ, कंफ्यूजन ना हो जाए, जाना गो यानी जाना नहीं सोचेंगे। उसी प्रकार से नेल्ट, नेल्ट यहाँ पर भी के साइलेंट है, लेकिन लिखेंगे हम जरूर इंग्लिश में लिखते समय, लेकिन पढ़ते समय केवल नेल्ट को पढ़ेंगे। जैसे यहाँ पे न्यू को पढ़े, यहाँ पे निट को पढ़ा, इसी प्रकार से नेल्ट यानी होता है घुटना टेका, ठीक है। इसी का फर्स्ट फॉर्म, सेकंड और थर्ड फॉर्म नेल्ट नेल्ट ही होता है। फर्स्ट फॉर्म होता है नील, क्योंकि लास्ट वर्ड इससे थोड़ा डिटेल में बता दे रहा हूँ। नील, नील डाउन हो जाना बोलते हैं, तो नील फर्स्ट फॉर्म होता है इसका नेल्ट का, इसका मतलब तो घुटना टेकना, और पास्ट टेंस में घुटना टेका। इसी प्रकार से ये जो हमने ने, नेल्ट लिखा था ना, इसके अलावा हम यहाँ पे नील्ड भी लिख सकते हैं। क्या लिख सकते हैं, नील्ड, ये भी लिख सकते हैं, ये भी आपका होता है सेकंड फॉर्म में, ये भी हम लिख सकते हैं। चाहे तो इसी को इसका सेकंड फॉर्म में नेल्ट नेल्ट भी बोल सकते हैं, चाहे नील नील्ड भी बोल सकते हैं, दोनों ही सही हैं, चाहे आप ये बोलो चाहे ये बोलो, ठीक है। लेकिन फर्स्ट फॉर्म नील ही रहता है, सेकंड थर्ड नेल्ट नेल्ट, चाहे सेकंड थर्ड में आप नील नील दोनों बोल सकते हो। देखिए घुटना टेका, घुटना टेका, ये फर्स्ट फॉर्म है नील। तो भाई ये थी आज की 50 वर्ड्स आपके लिए जो कि मैंने सेकंड फॉर्म सिंपल पास्ट में बनाया है। तो यदि आपको पसंद आई, मेहनत पसंद आई, क्योंकि आप समझ सकते हैं अच्छे से लिखना, समझाते हुए उसका मीनिंग लिखना पास्ट फॉर्म में, क्योंकि लिख के तो आपको कोई नहीं बताता होगा, सब आजकल डिजिटल वाले हो गए कि मुझे लगता है इससे ज़्यादा अच्छा आपको समझ आता होगा। आप लोग कमेंट भी करते हैं सर पेन पेंसिल आपकी पहचान है, तो आपकी जो <clears throat> जो बात है वो सर आंखों पर। तो भाई आज की क्लास कैसे लगी, और 50 के आगे देखिए ए टू के तक मैंने आ गया, लगभग के तक इंपॉर्टेंट जो था, देखिए ए से स्टार्ट किया था मैंने, है ना, ये बी सी डी इस प्रकार से ई एफ, मैंने ऐसे आगे बढ़ा हुआ है, ध्यान नहीं दिए होंगे आप लोग कि इस प्रकार से, और आगे आप बोलेंगे एल एम एन ऐसे जेड तक के जो जो मुझे पता है इंपॉर्टेंट वर्ड्स वो मैं लिख के इस प्रकार से आपको बता दूंगा। तो आज की क्लास कैसे लगी प्लीज़ कमेंट करेंगे, स्क्रीनशॉट तो आपको प्रोवाइड करा ही दूंगा, तो उससे आपको और आसानी होगी। तो आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद, शुक्रिया, thank you, आपका दिन शुभ रहे।